मर्ने आपके कोड़ेगे करा किता गोंच में निता कोड़ेग। हुआ एले स्ट्वुडेंट, मा जी तम वने कर दमे एक करोलोस पापटेंचे में भी तीटल शाल मुझा पाढ़ेगे। प्रण का दूसरी नाम है धनी बन रे बन की दूसरी नाम क्या है धनी तो ब्याकरोन भी भग रहे, आमी राणी लोजे ब्याकरोन रहे किछी अंगो चीज, अंगो कुड़ी का कणकण बनना सब्द पद को बाक्यू मनुश्य आपने भाव बिचार के अभिव्यक्त करने के लिए आपने बायगंत्र बा मूख आदि का मदत से कुछ धानिया निकलती है, स्रता इसे कुछ और्थ या मतलब समस्ति है, तो स्रता तारे कोछी और्थ बा मतलब सुणी परठन ती बा तकू बुझी परचती, सार्थ सार्थक धानिया संहों को सब्ध कहते हैं, निर्थक धानिया सब्ध नहीं कहला सकती है, निरभत्धक द्वानी बाल जो सब्डवाद chroni किछी मतलब बुझी बाला मैं भुझी भाहगल सर्थ ताक्वा में ध्वानी बोली कहई परिवा नहीं बोलने वाला एक या एकाधी की सब्ध का प्रयूग कर सकता है बोलने वाला जो को हुचों थी बा कोई वाला एक अधिक सब्दोर प्रयागों से करी परिवे कुछ सब्दों को एक साथ बोलकर बगत आपने भाव विस्तार को पुरी तरह अभिवक्त करता है पुरी तरह भाव भाव विचार प्रकासित हो जाए कहीं किना से अर्थरे निजोर भाव विचार प्रकासित है जाओ बाक्यों कहलाता है तो तको आमें कोई बाव बाक्यों वली कोई बाव बाक्यों आमें कहा कोई बाव विचार जिसके माध्यम से किसी भासा के यूजवाब किसी भासा के सूध रूप से पढ़ते लिखते एवन समझते हैं उसे ब्याकरण में बाक्यों कहते हैं बाब ब्याकरण कहते हैं तो ब्याकरण किसे कहते हैं? वह विद्या जिसके माध्यम से किसी भासा के सूध रूप से पढ़ती लिखते एवन समझते हैं उसे ब्याकरण कहते हैं तो ब्याकरण नर केते ड़ी उंगों ची चारोटी फास्ट रे बन्न सब्द प्दो और बाक्य तो बाक्यर नर दुष्रे बन्नर रे गुष्रा नाम बागर आवेटे नाकरण ची धनी, धनी माने सब्द जो धनी सुणी बागर जोटा को सुणी वा तको में धन्न वोली धन्नी बोली कोई वा धन्नी सुणी वा द्वरा मोझी सो संभा व्यक्ति तको बुजी परी तारा उच्छर नन करी परीबो संग्या का विशेशन सर्व नाम क्रिया अबया पहले चार प्रकार के पद बास संग्यारा चारी प्रकार पदर हो इथा है कौनकन पहला चार प्रकार के पद का रूप परिवर्थन होता है पड़थ में चारी प्रकार रूप और थाको परिवर्थन कर जाए अबय का कोई परिवर्थ नहीं हो सकता अबय पद रहे कोई से प्रकारा परिवर्थ नहीं पहला प्रकार की विकार और अबय को अबिकारी पद कहे जाता है बाप पहल बाप पहली मने प्रत्फमपद को अभिकरी वोई बिकरी अभिकरी ओव बोली कोही जिख graves परिवा संग्या का अर्थ नाम म शंग्यार अर्थ और कोण शंग्यार और नाम सब्सक्तों अग्राक सब्सक्राइब सब्सक्राइब बैक्ति वां जोनियाधी परिवार हां, पशंग और लोकितरे में बैक्ति वांचोट के संगेंगा हां परिवेले सवादी जैसे राम, कुरुष्ण, इंसन, सिहां, हाकवर, भारत, एस सबु जेमिती नई परिवार, तो आमें भारत, कटक, हिमालया, कामधेनू, रामचरित, मानस, मानस, रोव, आधी, एक-एक कोण, भावबच्चकन में, बाव बैक्ति बाच्चक संग्याट, एस सबु बटे बैक् बावबच्चक संग्याट, कोई बरिवार, यहां बावबच्चक संग्याट, एक विशेज प्रकार के प्राणियों के समझ जाता है, यहां जाती बावबच्चक संग्याट, एक विशेज प्रकार के प्राणियों के समझ जाता है, यहां जाती बावबच्चक संग्याट, प्रयोग होई था है उसे जाती बाचक संग्या कहते हैं ताकू जाती बाचक को संग्या बली को हजाए जैसे पूरुस लड़का गाय कुटा पसू घोडा बंदर तोटा चिडिया प्रधन मंत्री कभी लेखक कूर्सी खिलाडी सिख्यक पाहाडी बिजली भूकंड सुनामी ब ओडिस्ता में लुहे की खाने हैं तो ओडिस्ता बड़े जाती को सुचेई परिवा जाती बाचक को संग्या रहे जाई परिवा यहां लोहा पद से एक द्रभ्य का पदार्थ का बोध होता है यहां पर कही बाग गुगल है लोहा पद वा लुहा पदरों बड़े द्रभ्य संघया कहता है बात आकवामे अबभभ वाचक संजया वन लिकोही परिवा को performs आखी टो संघया से पहले वाद बी सेशन कुछ हाँ संघया के मूल रूप से ही उताए कि अि मुड़ रूप संघया यnte प्रेमो गुरुणा ममता जूट साच उसा साच लोवाधी ये सबू भाववाचकव संग्यर जाए संग्या लड़का कोही बाकुगले संग्यर भाववाचकर रूपा गण लड़का लड़का पन तथारे भाववाचकर संग्या गण लड़का कोही बाकुगले वेड़े तु सूचेवा, मानव, मानव मनी मुलिषव, मनी मुलिषवल, मनी 7 30, 70, 70 मनी 7 करिबा, 70 मनी 20, 7 करिबा, बंधू, बंधू पटा, बंधू ओ ची आउ बंधू पू पुलेब, सैटकोई बंधू पुले पद में प्रयोक्त होता है ये कट्टा कर्म आधरे प्रयोक्त आटे इनके बिना बाक्य रजना संभब नहीं होती या बिना बाक्य सुरचन करीवरे संभब पर होई नथा है संग्या पद का रूप लिंग, बच्चन, पूरूस, कार्योप के अनुसार बदलता है संग्या रूप लिंगो पद वो बच्चन द्वारा बदलता है आगे इस पर बिचार होगा संग्या के लिंग हिंदी में प्रत्यक संग्या सब्द या तो पूलिंग में होता है या तो स्त्री लिंग में होता है प्राकृतिक रूप से पुरुस जाती को प्राणी को पुलिंग और स्त्री जाती के प्राणी को स्त्री जाती को पुलिंग में होता है लेकिन प्राणी बात्य सब्द लिंग बिदान हिंदी कि आपनी विशे सता है और इन सब्द का लिंग न प्रत्य क्यों शंग्या सब्ध का लिंग जनना ज़रूरी इसलिए है कि करता या कर्म आधिके रूपसे प्रैउक्त होता है तो कर्म द्वारा तारो प्रयोक्त कर जायी परिबाब संग्या सब्द के लिंगानुसार क्रियापद का लिंग बनता है संग्यापद धरे कही बागो ले क्रियापद लली लिंगो बनीबाबा द्यारी हुए, निम ने बाकी में देखिया आदमी आता है और अब जाती है तो आदमी आता है रो विपरितकण वो औरत जाती है बालग ने रोटी खाई बालिका ने फल खाया हवा चलती पवन बहता ऐसी ही नाम वह रही है ऐसी ही नाम वह रही है कान गीत सुनता है जीव स्वाधन जान लेती है हाथ काम करते हैं भूजाएं उठती है आदी लिंग की परिभासा संग्या के जीश रूप से बैक्ती या बस्तू की नर या मादा जाती का बोध होता है उसे बैकरण में लिंग केते हैं लिंग संस्कुरूत भासा का एक सब्द है लिंगो संस्कुरूत भासा रगटिये सब्द अटे जिसका अर्थ होता है चिन्ह जाहरो अर्थ है उची की चिन्हों लिंगोर अर्थ है उची चिन्हों अर्थ है या निरास बान निसान की संगा का हो चिन्हों अर्थ है निसान क यह कई फो तो पूरस जाती की होती है 들ेगा क्या तो पूरस जाती होड़ी तुन दLike करा मेरे लाग आवे झाल